अम्रिता कौन है? कौन अम्रिता? उसे तुम कैसे जानती हो? कुछ देर पहले तुमने उसका नाम लिया. ओ शिट! बटाई, आई, आई हेट हर. नो, यू लव हर. मैं इतनी सेक्सी होने के बावजूद, जब तुमने इतने करीब होने के बाद भी उस टाइम पे अम्रिता का नाम लिया. इसका मतलब तुम्हारा मन उसी के पास है. तुम इस वक्त यहां से जाओ और एक दिल फेंक लड़की को पटालो. जब वो तुम्हारा दिल दोड़ेगी, तब तुम्हें पता चलेगा एमोशन्स क्या है. उसके अपसिंस में भी तुम उसी की याद में डूबे हो. यह मैं जान गई हूँ. हाई. तुम्हारे चेहरे पर गुसा है, लेकिन दिल में प्यार है. तुम्हें अपने आपको पहचानने के लिए अपने दिल में जागना होगा. ममी, डड़ी. क्या है? बगवान ने मेरे साथ बड़ी ना इंसाफी किया. ऐसा क्या किया? मुझे प्यार के जाल में फसा दिया. बेचारी, वो लड़की कौन है? अमरिता. उपरवाले ने तेरे साथ ना इंसाफी नहीं किया. अमरिता के साथ किया. उपरवाले का भी हजीब फैसला. पापा, ये लव लेटर ज़रा अमरिता तक पहुचा दीजिए. वो कोरा कार्वाल ना, ये है असली लव लेटर. एक्चुली क्या हुआ ना ममी, फर्स्ट ताइम अमरिता मुझे पसंद नहीं आई, ये बात में डाड़ी को पहले ही बता चुका हूँ, हमारा जो कैंडल है ना, उसे तो मैने प्रॉमिस किया था कि उसे नहीं पटाऊंगा, उसके बावजुद भगवान नहां में अमरिता अमरिता की सुनेंगे, तुमने सही कहा यार, प्यारी, मेरा एरादा भी फिक्स हो गया, अमरिता, हमें भी एक चांस, तुम सब एक कैंसर की बीमारी हो, एक बार मौका दिया तो अंदर तक खोकला कर दोगे, ऐसी बात नहीं है, मेरा ओडिशन का टाइम हो रहा है, मेरा रास्ता छोड़ो, तुम सब की जगा है, रिस्ट रूम में, रोजाना में दस गंडे प्रैक्टिस कर रहा हूं, फिर भी ये कॉम्पेटिशन मुझे टफ लग रहा है, और तू समझता है कि दस गंडे भटकने के बाद भी, तू ये कॉम्पेटिशन मुझ से जीतेगा, शेर जब तक सोया है, तब तक हामोश रहता है, जब वो जाकता है, तो खुंखार हो जाता है, और जपटता है, तो सोच तेरा क्या होगा, रेस्ट रूम, निकल ले, कमान गाइज, ट्री, पॉर, वाइज, सेवन, एट, सुनो, हमें अपने टैनेंट को ऐसे दिखाना है, जिसे देखकर अमरिता बागल हो जानी चाहिए, येस, अमरिता से प्यार करता है, फिर उसे से जगड़ा भी करता है, प्यार में कभी जगड़े नहीं होते, नहीं होते क्या, ऐसे क्य तुम्हारा नाम हीरो ये कैसे गेजब है ये हमारा थीम है तुम अकेले आए हो और बाकी के लोगा है आए होगा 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 है वाव, ओकी गाइस, बहुत अच्छा परफॉर्म किया, लेकिन डिसिजिन बिताने के लिए मुझे थोड़ा टाइम देना होगा, आप लोग कल मौनिंग में आए है जेना, MTV स्पांसर वालों ने तीनू कॉलेज से उन हार लोगों को चुना है बीजिंग, लंडन, जमाइका वाव, सुभब, दिल चीत लिया क्यों कहा तुने? तुम मेंसे कोई भी अगर मेरे अलावा किसी का तारीफ करेगा तो मैं छोड़ूंगी नहीं मुझे हर हाल में बेस्ट का आवार्ड चाहिए टैलेंट के दम पर कॉम्पेटिशन जीतने वाले को कहते है मुझे हीरोइसम और तैलेंट कॉम्पेटिटर को खरीदने वाले को कहते है विल्लेंसम मुझे हीरोइसम पसंद नहीं डांगे ये नया ग्रूप कितने में बिकता है ये पता लगाओ तेरे लिए तुमें कुछ भी करूँगा या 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 इल कॉल दम तुमॉरोओ लेट्स रमाइड में वान्स अब तक आप लोगो ने ड्रेस चेंज नहीं किया ये चेंज करेंगे तो आप हमें पहचान लेंगी ना मतलब है पहचानेंगे कैसे अप्रेशियेट ये सिंसियारिटी ये सिलेक्टिद मतलब इससे पहले आपने औरों को भी देखा है ना तुम लोगों का ग्रूप पैस्ट है जाहन बची लाखों पाई कि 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 किलर माफिया अब होने वाले कॉम्पिटिशन में कौन से कॉलेज वाले जीतेंगे कौन रिटार होंगे कौन हारेंगे ये उनका टैलेंट डिसाइड नहीं करेगा और नहीं जजज डिसाइड करेंगे करूंगा तुमारे लिए बहतर है कि फाइनल से पहले हाट जाओ आपके कहने से मैं हट जाओंगी क्या मैं मैं यहां जीतने के लिए आई हूँ मेरे अंदर एक बैड है इसलिए अधाता है तो लारा हो या सचन कुछ कहें बिना जोप जाप पवेलियन लौट जाता है जोच्ट बिंष्टी इंट्टी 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 अर्थ जानते हो तुमने किस से पंगा लिया, हूल जमाइका में पुलिस से भी ज्यादा पाउफुल गैंक से, माशल गैंक से, अब तेरा बमचिकी बमबम, बमचिकी, अब मैं टक रहा हूँगा तो गैंक से नहीं, लीडर से, एए, तु बागल है क्या, माशल मुझे कहां मिलेगा, पूछ रहा है कि मैं कहा हूँ आपका पता पूछ रहा था इस इट यह बता वो कहां पूटो यह क्या हुआ जिने हम प्रोग्राम करने से रोकने के लिए काये थे उन्हीं लोगों ने सीधा हम पर हमला बोल दिया पास पास शैतान आगया कौन है दू शैतान शैतान की दहशत शम्शान में होती है इसलिए मैं जहां भी जाता हूँ वहां शम्शान बना देता हूँ किस्लिए हो यहां किसलिये आयोह यहां पॉलियोशन कम करने के लिए पॉलियोशन तुम लोग अपने बेनेफिट के लिए हर बैंड को खरीद लेते हो इसलिए तुम्हारे वॉल्यूम को दबाना चाहता हूँ वक्त रहते ही संभल जाओ हमसे टक्राने की कोशिश नहीं करना कोई भी मेरे सामने कितनी भी रफतार से आता है तो मैं उसे सड़नली ब्रेक लगा देता हूँ मैं सिंगल जनरेटर डबल हॉर्स पाउर हूँ इसलिए पल भर में दस केलन ओईल को स्मोक बना देता हूँ 20,000 डिस्प्रेस साउंड डिस्टबंस इसलिए पॉल्यूशन को कम करने के लिए मैं यहां आया हूँ सब उत से जदा बोल रहा है तू खामोश मुझे पैदा करने वाले माबब की बाते मैंने कभी नहीं सुने तो फिर तेरी बोल बच्चन सुनूंगा यह तूने कैसे सोच लिया चलो अम्रिधा डाड़ी क्या हरा मेरी बेटिंब दो दो गया तूने को जो चाहता है हमें क्या चाहिए यह देरा बेटा जानता है तेरी छोटी से प्यारी पहन को कुछ गुंडे किड्नैप करके ले गए उसे कुछ हो गया तो मैं परदाश्ट नहीं कर पाऊंगा कौन थे वो लोग उन्दों को ने कहा तुम उन्हें जानते हो यह भी कहा कि तुम जानते हो उन् जान पर खेल जानते हैं लेकिन मेरी बच्ची को मुझे लॉटा दे इस वक्ति का फोन आ रहा है राख कॉंपिटिशन का टाइम हो रहा है जल्दी रेडी हो जाओ वन मिनिट अमरीदा हरी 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 हां ए रोक माफिया ग्रूप को मैंने ही भेजा था तुम कॉन हो डांग ए मैकसिको माफिया डांट एई कोई और कहीं से भी बोल रहा है उसे मुझे क्या लेने देना है मुझे अरज़ेंट काम है फोन रख पहले अपनी बहन की आवास तो सुन ले तू क्या पक्वास कर रहा है मेरी बात पे तुझे यकीन नही हो रहा है ना खुदी सुन ले मामी चुपकर तूने मेरी बेहन को क्यों किड़नेप किया बोल जेना के लिए जेना सही सुदा मैं चाहता हूँ कि जेना टाइटल जीत कर है ट्रिक मारे बेतर है तू अपनी टीम हटा ले तू आखिर मुझसे चाहता क्या है तू बेंट समेद भाग जा तू जैसा कह रहा है वैसा ही होगा जीत हमारी होगी अच्छाल यहां आए दर्शकों का छोश देख कर मैं तहे दिल से उनका स्वागत करता हूँ अब नेक्स परफॉर्म करने वाला ग्रूप है ओल्डी मैं रॉक बोल रहा हूँ मेरी बहन को किसे ने किटनैप कर लिया है अमरिता के खातिर जमाइगा के माफिया डॉन को मैंने ख़देड दिया मैं चांता हूँ अगर मेरी बहन को कुछ भी हुआ ना तो तेरे चाहने वाले चाहिए जो कोई भी हो जिन्दा गाड़ दूगा समझ क्या राक ये खबर अभी के अभी तू सारे लोकल गैंक्स को भेज़ दे अब आपके सामने अगली परफॉर्मस लेकर आरा है ग्रूप एप दी ए ए एन सी ए डान्स अटे दान्स कोल्डी किड्नैप कियोए बच्चे को मार देगा सहाओ वो रॉक की बेहन है यह मुझे पता चल गया है तेरा काम करूंगा तो तु मुझे चंद रूबे देगा और अगर रॉक के लिए फेवर किया तो मैं इस आइलेंड का सोलो डॉन बचाऊंगा थेरी था प्रॉफ गवर्ण घंड खालग अवर्ण रचीट्ल गवाद चीटने के लिए उसका रखना अपिव के जजस करेंगे चैनेकास तेम अवार्ण प्रॉद चीट्टने के लिए जिस्चालेग टीम नॉमेट भी है उसका आइलान एंटीव के जजस करेंगे लेकिन अपना बेस्ट परफॉमंस दिया है लेकिन सबसे पेस्ट किया है अमरिता ग्रूप में येस आइची मैं कास एक लाइफ परफॉमंस में पब्लिक के बीच लिब टो लिब किस करने वाले ग्रूप को विनर अनौंस करते लेकिन उन्होंने थोड़ी हथ पार कर दी जूचर में उमीद है वो अपनी परफॉमंस पे जादा धेन देंगे ना कि अपने बेहुदे रूमैंस परफॉमंस सो अमरीटा ग्रूप को कॉंपटिशन से डिस्क्वालिफाइ करके बेस्ट में बेस्ट रहा लेंडन के सरीना ग्रूप को विनर डिक्लेर किया जाता है अमरीटा ये जो उपर थे वो नीचे आ गया और जो नीचे था वो उपर पहुँच गया ठीए आउडिशन में तुम्हारा डेडिकेशन देखकर मुझे लगा कि तुम सुधर गया हो मेरे भाईया की आत्मा को अब कभी शांती नहीं मिलेगी तुम दोबारा अपनी ये मन हूँ शकल मुझे मत दिखाना अमरीटा अमरीटा तो असल बाप की ओलाद है तो कई छुपकर क्यों बैठा है सले तेरी अवकाद सिर्फ वहां के लोकल माफिया को ही अपनी हीरोगीरी दिखाने की है मैंने तेरे टीम की महीनों की महनत पर पानी फेर दिया यहां से बैठे बैठे जजजेस को खरीद कर तुझे जीरो बना दिया अब समझ में आया बेटा की हम में से तोप कौन है इस संसार में अगर कोई तोपची है तो वो बस एक ही है और मैं खुद हो क्योंकि मैं फिंदुस्तान के पैदाई्श्टुर्मखहन हो ऐय мен जो तूने जन्ना के लिए किया है वो मैंने अमरिता के लिए किया है Amriti से में प्यार करता हूं तब चल कrest है मैने तो ये सब अमरिता के प्यार के लिए किया लेकिन जन्ण के साथ तेरा क्या रिलेशन है। वादर एघडर का रिलेशंशिब है क्या? ब्रदर एख रिलेशंशिब हैक्या? या उसको तुने बस आझे ही टांबास के लिये अपने पासे हुआ है घम! क्या हुआ नर्न की सोशल सरवंट? जन्ण! गोड़ेस अफ अमेरिका कुछ ज्यादा ही उचल रही है तू अभी तो इसका फैसला होना बागी है कि कौन कितने पानी में हम भी होश नहीं आया एक छटके में तुझे जीरो बना दिया जीरो को ही चमकाने का नाम होता है हीरोईजम तू बहुत छोटी बाते करता है क्यूंक तू जो भी स्टेप लेगा उस पर पलट बार करके तुझे कहीं और पहुचा दोंगी जहां भी पहुचाईगे मैं वापन ज़रूर आऊंगा मैं सिर्फ एक या दो कदम नहीं लेता हूं फाइनल कदम पर ही फोकस करता हूं ऐसे मैं अगर कोई मेरे बीच में आया तो सीध डिस्ट्रक्शन देख तेरे बारे में में इतना सोचू इतना तो इंपोर्टन नहीं है नहीं हूं तो बहुत जल्द बन जाओंगा जैना मेरी बात गौर से सुन ले मैं अमेरिका आ रहा हूं गल्ती करेगा तू फ्लाइट नंबर टेक आफ टाइम इसमेस करूंगा सेलान नहीं रखू तो जो अब तक नहीं हुआ वो अब होने चारा है जैना तो जिस जमीन पर रहकर अपने आपको भगवान समझने लगी है ना वहीं तुझे हराऊँगा धूल चाटने के लिए इतना क्यों दडप रहा है? ठीक है आजा, ट्राइ कर ले अरे हकिकत में छोड़, सपने में भी मुझे देखना कितना मुश्किल है ये यहा आकर तुझे, समझ में आएगा मैं तुझे देखने के लिए नहीं आ रहा हूँ, बलकि मुझसे मिलने के लिए मेरी एक जलक देखने के लिए तुँ दर दर भटकेगी जना ये बंदा कितना कॉस्टली पढ़ सकता है, ये तेरी समझ में अपने आप आएगा जना ये, तु किसी मामूली लड़के को नहीं ललकार रहा है रे, एक मशूर हस्ती हूँ मैं, चुटकी बजाते ही तुझे मिट्टी में मिला दूँगी मैं की अपने बाप की एक लौती आउलाद हो, जो भी मुझे प्यार की जगा नफरत देता है, चाहे वो कोलंबियान ड्रक्स, आफ्रिकन गैंस्टर या इटलियन माफिया हो मैं नहीं छोड़ता अमरिता मेरी है, उसका सफना मेरा है, उसकी हर कोशिश मेरी है इम्मत है तो अमरिता को हरा कर निखा वाजा आरा हो मैं, इवेर ओप रॉक और रॉकेट